जय हिंद, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel the smart edu for you में। और आज की इस वीडियो में एक बहुत ही लेटेस्ट अपडेट के साथ आ गया हूं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी के लिए। इसके विषय में मैंने आज ही एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने बताया था कि कोविड नाइन्टीन जिस हिसाब से बढ़ रहा है, ऐसे में सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन एग्ज़ाम ही हो सकता है, यानी ऑनलाइन हो, एग्ज़ाम होने की जो संभावना है वो बढ़ गई है। ठीक है, जैसे ही मैंने अपडेट दिया उसके कुछ समय बाद ही यहाँ पर एक और जो है आर्टिकल दैनिक जागरण की ओर से प्रकाशित हुआ है। ठीक है, जिसमें ये कंफर्म किया जा रहा है कि जो UP semester examination, UP polytechnic के जो सेमेस्टर एग्जामिनेशन होने थे, ठीक है, वो अब ऑनलाइन होंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि मोबाइल फ़ोन से होंगे यूपी पॉलिटेक्निक की सेमेस्टर परीक्षाएं और घर बनेगा सेंटर, जाने क्या है वजह। ठीक है, यहाँ पे बच्चों की सेफ्टी को प्रायोरिटी दी गई है और यहाँ पे ऑनलाइन एग्ज़ाम कराए जाने की बात कही जा रही है। बताया जा रहा है कोरोना संक्रमण के वजह से पॉलिटेक्निक की ऑनलाइन सेमेस्टर परीक्षाएं 20 जनवरी से शुरू हो रही हैं। लखनऊ समेत सूबे के सभी संस्थानों के 2 लाख से अधिक विद्यार्थी परीक्षा देंगे। प्राविधिक शिक्षा परिषद घर पर ही मोबाइल फ़ोन व लैपटॉप से परीक्षा कराने की जो तैयारी है वो पूरी कर चुका है। ठीक है, और भी इसके आगे देखेंगे क्या बताया जा रहा है। लखनऊ जितेंद्र उपाध्याय में लगता है जिन्होंने ये आर्टिकल दिया है। ठीक है, लिख रहे हैं कोरोना संक्रमण के चलते पॉलिटेक्निक की ऑनलाइन सेमेस्टर परीक्षाएं 20 जनवरी से शुरू हो रही हैं। लखनऊ समेत सूबे की सभी संस्थानों के 2 लाख से अधिक विद्यार्थी परीक्षा देंगे। संस्थानों में कंप्यूटर की कमी के चलते प्राविधिक शिक्षा परिषद घर पर ही मोबाइल फ़ोन व लैपटॉप से परीक्षाएं कराने की तैयारी कर चुका है। कोरोना काल में बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि ऑप्शनल एग्जाम, ऑप्शनल क्वेश्चंस के थ्रू एग्जामिनेशन होंगे। सूबे के एक सौ चौवन सरकारी, 19 अनुदानित और 1177 निजी पॉलिटेक्निक में संचालित पाठ्यक्रमों के अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं होनी है। प्राविधिक शिक्षा परिषद ने सभी विषयों की परीक्षाएं शुरू करने का निर्देश दिया है। ठीक है, यानी कि ये कंफर्म है अब कि एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन जो है ऑनलाइन आप सभी के होंगे। ठीक है, अब यहाँ पर नकल से रिलेटेड भी बात कही जा रही है, हालांकि ऑनलाइन एग्जामिनेशन में क्या ही होता है वो सबको पता है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 30 विद्यार्थियों पर एक ऑब्जर्वर, यानी कि प्रॉक्टर की सुविधा होगी। यहाँ पर 30 विद्यार्थियों पर आपको एक प्रॉक्टर देखने को यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, बताया जा रहा है कि मोबाइल फ़ोन पर परीक्षा कराने के निर्णय के साथ ही नकल रोकने की चुनौती भी परिषद के सामने होगी। नकल रोकने या उसके पास कोई बैठकर पेपर हल कराने वाले को कैसे रोका जाएगा, इसे लेकर भी मंथन चल रहा है। 30 विद्यार्थियों पर एक ऑब्जर्वर होगा तो बच्चों की गतिविधियों पर ऑनलाइन नज़र रखेगा। हालांकि पिछले साल अगस्त में हुई परीक्षा के दौरान नकल रोकने के बंदोबस्त पर सवाल उठे थे। कई विद्यार्थियों द्वारा पेपर मोबाइल फ़ोन से लीक करने का षड्यंत्र करके अधिकारियों की नींद उड़ा दी थी। ऐसे में एक बार फिर इस व्यवस्था को लेकर के अधिकारी सतर्कता बरत रहे हैं।
आगे कुछ संस्थाओं के यहाँ पे लिस्ट दिए गए हैं और बताया जा रहा है कि कोरोना संक्रमण से विद्यार्थियों को बचाने के लिए मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप से प्रश्न पत्र व उत्तर पुस्तिका भेजी जाएगी। बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, सॉफ्टवेयर के माध्यम से नकल रोका जाएगा, यानी एआई सिस्टम भी होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सुविधा होगी जो कि पिछले परीक्षा में था, पिछले सेमेस्टर के एग्जाम में। और परीक्षाएं 20 जनवरी से प्रस्तावित हैं। कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए मोबाइल फ़ोन से परीक्षाएं कराने पर अधिकारियों को निर्णय लेना है, ठीक है। और ये सारी जानकारी सुनील कुमार सोनकर, सचिव प्राविधिक शिक्षा परिषद द्वारा दिया जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ और है कि गोरखपुर के न्यूज़पेपर में दिया गया है कि जो टैबलेट्स हैं वो उनका वितरण आचार संहिता के होने से जो है वितरित नहीं किया जाएगा, ठीक है। इसके संबंध में ट्वीट किया गया है, ठीक है। हमारी ट्विटर आईडी है at the rate Sonu Y four five zero, ठीक है। इस पे जा कर के आप ट्वीट कर सकते हैं अगर आपको भी टैबलेट स्मार्टफोन नहीं मिला है तो, तो ठीक है, आप जा कर के यहाँ पर इस आईडी पर ट्वीट कर सकते हैं टैबलेट के संबंध में। और आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह अपडेट काफ़ी अच्छा लगा होगा। मिलेंगे किसी अन्य वीडियो या लाइव सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।